हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class 8 book RS Aggarwal chapter 17 construction of quadrilateral exercise 17A question 5 और 6 को सॉल्व करेंगे। बच्चों, class 8 की जितनी भी हमने चैप्टर्स की वीडियो बनाई है सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो वहाँ से देख सकते हैं। बच्चों, क्वेश्चन 1 से लेकर 4 तक की वीडियो देखना चाहते हैं तो ये दो वीडियो में बनी है, तो उनका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो वहाँ से देख सकते हैं। क्वेश्चन 5 करेंगे। क्वेश्चन 5 है construct a quadrilateral P Q R S in which Q R 7.5 centimetre, P R and P S 6 centimetre, R S 5 centimetre and Q S 10 centimetre. हमने क्या करना है, मेजर द फोर साइड करना है और हमने एक क्वाड्रिलेटर को कंस्ट्रक्ट करना है। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक रफ स्केच बना लेते हैं। ठीक है, ये मैंने रफ क्वाड्रिलेटर सा बना दिया, ठीक है ना, जैसे हमने इसको करना है। तो ये ले लिया पी क्यू आर एस। ठीक है बच्चों, तो क्यू आर कितना दिया है, 7.5, और P R, P R and P S, P R बच्चों ये जो पी आर है ये दिया हुआ है 6, और पी एस, पी एस ये भी क्या है, 6 सेंटीमीटर है, है ना। पी आर ये डायगोनल हो गया, पी एस क्या हो गया, ये 6 हो गया। ठीक है, अब आर एस ये दिया हुआ है 5 सेंटीमीटर। ठीक है, हमने और क्यू एस दिया हुआ है, ये 10 दिया हुआ है। ठीक है, क्यू एस 10 दिया हुआ है। हमने इस फोर्थ साइड को पी क्यू को मेज़र करना है। ठीक है बच्चों, एक बार दोबारा से देख लेते हैं। हमने इस तरह से मैंने ये क्वाड्रिलेटर बनाया था। ठीक है, दोबारा से इसको ड्रॉ कर देते हैं एक ना थोड़ा सा। ये मैंने एक क्वाड्रिलेटर ड्रॉ कर दिया जिसको मैंने यहाँ पर नाम दिया था P Q R S. Q R, Q R है 7.5, पी आर मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो है 6 है, और पी एस भी, पी एस ये वाली भी 6 है। ठीक है बच्चों, आर एस 5 है एंड क्यू एस ये जो डायगोनल है ये है 10 सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, और इन्होंने पूछे जो फोर साइड की मेजरमेंट भी पूछी है। बच्चों सेम क्वेश्चन ऐसे था जिसमें हमारे पास जो फोर्थ साइड का मेजरमेंट नहीं दी हुई थी, है ना, उसकी लेंथ नहीं दी थी। आई थिंक ये क्वेश्चन 4 में था शायद। ठीक है, तो हम इस क्वेश्चन करते हैं। इसमें हमने क्या करना है, जो फोर्थ साइड है उसको मेज़र करना है। तो बच्चों सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक स्केल की हेल्प से हमने क्यू आर क्या लिया था 7.5, तो ये 7.5 यहाँ से ड्रॉ करेंगे, 7 फाइव इधर आया है ना, सेवन पॉइंट फाइव है ना। तो मैं इसको यहाँ से ये हम यहाँ तक लेते हैं, ठीक है ना। तो इसको मैंने नाम दे दिया क्यू आर। हमने एक लाइन ड्रॉ कर दी Q R seven point five centimetre. अब हम कंपास लेके सबसे पहले बच्चों हम क्या करेंगे, ये जो रेडियस है ना टेन, इसका लेंगे और ये आर एस को लेंगे, ठीक है, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा है। तो क्यू एस हमारे पास क्या है बच्चों, क्यू को हम सेंटर मान के हमने रेडियस लेना है टेन सेंटीमीटर, ठीक है, रेडियस लेंगे टेन। ये मैंने यहाँ से मेज़र करना है, वेट अ मिनट, ये रहा, ठीक है ना। ये देखो ये है ना टेन, थोड़ा सा और कम कर देते हैं, थोड़ा सा और करना पड़ेगा ना। अब देखते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक, ये देखो ये रहा, ठीक है ना, हो गया ना मेज़रमेंट। अब टेन है तो ये हमने यहाँ पर सॉरी सेंटर लेके ये यहाँ तक आ रहा है, ठीक है। मैं थोड़ा सा इधर को कर देती हूँ क्योंकि जो क्यू ये आर एस है ये कितना है, फाइव है। अब हम आर एस लेते हैं, वो कितना है, फाइव सेंटीमीटर, फाइव सेंटीमीटर है ना, फाइव सेंटीमीटर हो गया। एक बार दोबारा देख लेते हैं, हाँ फाइव सेंटीमीटर। तो आर को सेंटर लेकर ये मैंने एक आर्क लगा दिया, ठीक है। अब बच्चों हम ज्वाइन कर लेंगे, इसको नाम दे दिया एस, ठीक है बच्चों। अब ये मैंने यहाँ से यहाँ तक ज्वाइन करना है, सीधी लाइन लगानी है आप लोगों ने, और इसको इस तरह से ज्वाइन कर लेना, ठीक है बेटा। अब हमने क्या करना है, अब हम आर से डायगोनल लेंगे, रेडियस लेंगे सिक्स का, है ना, आर पी आर, यहाँ पर पी पी कटेगा, ठीक है। तो ये था हमारे पास पी आर कितना था, सिक्स था, ये भी, और पी एस भी सिक्स ही लेना है हमने, ये डायगोनल लगाएंगे है ना, पी आर सिक्स हो गया, ठीक है। ये आर को यहाँ पर सेंटर लेके यहाँ पर एक हमने लगा दिया, हम्म? और सेम अब जो पी एस था ये भी सिक्स था, तो एस को सेंटर ले लेके हम एक आर्क इधर लगा देंगे, ठीक है। थोड़ा सा इसको यहाँ दोबारा थोड़ा सा इधर लगा देते हैं, ठीक है बच्चे। अब हमने क्या करना है, इनको ज्वाइन कर लेना है।
ये हमने ज्वाइन कर दिया, ठीक है। और यहाँ पर हमने इसको नाम क्या दे दिया हमने, पी, पी एस को भी ज्वाइन कर दिया। साथ में हमने ये क्यू, पी क्यू को भी ज्वाइन करना है। इसका हमने लेंथ हम अभी करते हैं, ठीक है। पहले बच्चे जो दिया हुआ ना उसको कर लेते हैं। क्यू आर हमने seven point five centimetre, R S हमारे पास था फाइव सेंटीमीटर, राइट, और ये क्यू एस है टेन सेंटीमीटर, और जो हमारे पास पी आर है सिक्स सेंटीमीटर, पी एस भी सिक्स सेंटीमीटर। ये सेम एज इट बन गया। अब हमने इसकी लेंथ देखनी है, ये कितनी है हमारे पास, ये हमारे पास आई है फोर पॉइंट एट, ठीक है, सिक्स सेवन एट। तो जो पी क्यू की लेंथ कितनी आई है बच्चों हमारे पास, फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर, ठीक है बच्चों। इस तरह से ये जो हमने क्वेश्चन फाइव का क्वाड्रिलेटर को ड्रॉ करना था। अब बच्चों वीडियो पॉज करके मैं स्टेप्स को लिख लेती हूँ, फिर मैं आपको समझा दूँगी। बच्चों ये मैंने स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिख लिए हैं। सबसे पहले हमने क्या किया था, एक लाइन ड्रॉ की थी, draw Q R seven point five centimetre. फिर हमने क्या किया था, with Q S centre radius लिया था इक्वल टू टेन सेंटीमीटर, ठीक है, एंड ड्रॉ एन आर्क। यहाँ पर एक आर्क ड्रॉ किया था टेन सेंटीमीटर का। फिर with R S centre and radius equal to five centimetre draw an arc intersecting at S, ठीक है, यहाँ पर एस पे। फिर join R S, R S को ज्वाइन किया था और क्यू एस को ज्वाइन किया था। फिर हमने लिया था with R S centre, R S centre लिया था and radius equal to six centimetre लिया था एंड ड्रॉ एन आर्क किया था यहाँ पर। फिर with S S centre and radius equal to six centimetre, यहाँ पर हमने सिक्स सेंटीमीटर का रेडियस लेकर यहाँ पर एक आर्क ड्रॉ किया था इंटरसेक्टिंग एट पी, जो इंटरसेक्ट कर रहा था पी पे। फिर join R P, S P and Q P, ठीक है बच्चों। फिर हमने इनमें क्या पूछा गया था, मेजर द फोर्थ साइड, तो फोर्थ साइड क्या है, Q P four point eight centimetre यहाँ पर लिख सकते हैं फोर्थ साइड, ठीक है बच्चों। ये हमने कर लिया, फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर आया हमारा। अब नाइन्थ पॉइंट में हमने लिख दिया P Q R S is the required quadrilateral, ठीक है बच्चों। इस तरह से आपने क्वेश्चन फाइव को सॉल्व करना था। आई होप आपको ये क्वेश्चन फाइव भी अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। बच्चों क्वेश्चन सिक्स करेंगे। क्वेश्चन सिक्स है construct a quadrilateral A B C D in which A B three point four centimetre, C D three centimetre, D A five point seven centimetre, A C eight centimetre and B D four centimetre. तो बच्चों इसको हम करते हैं, पहले हम रफ स्केच बना लेते हैं एक, है ना। क्वाड्रिलेटरल इस तरह से होता है, ठीक है ना। ये एक रफ है, हमने आइडिया से लेना है। अब बच्चों यहाँ पर हम ए बी सी डी इस तरह से ले लिया। ए बी थ्री पॉइंट फोर सेंटीमीटर, ठीक है, C D three centimetre, D A five point seven centimetre और ए सी एट सेंटीमीटर और बी डी फोर सेंटीमीटर, ठीक है, ये फोर सेंटीमीटर। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, बी सी की लेंथ नहीं दी हुई है, ठीक है। अब बच्चों देखो यहाँ पर ना इसकी कोई लेंथ नहीं दी है, तो हमने इसको बी सी को हमेशा फिर ए बी को हम बेस लेके चलेंगे, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान देना है, ये बाई चांस ही मैंने नीचे ए बी लिख दिया, अगर मैं यहाँ ए बी सी लिखती तो हमें ये हमारा मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए आपने ए बी जो बेस है इस तरह से एक जो है जो नंबर दिया उसी का लेना है, ठीक है ना। तो ए बी मैंने यहाँ पर बेस ले लिया, ठीक है। अब बी सी की आप लेंथ भी मेज़र कर सकते हो, ठीक है, वैसे पूछा नहीं है, अगर पूछे हैं तो आपने इसको देना है। तो अब हमने क्या करना है, जो A B three point five four sorry three point four centimetre है, स्केल की हेल्प से आपने एक लाइन ड्रॉ करनी है थ्री पॉइंट फोर थ्री, तो ये यहाँ पर आएगा, ठीक है, यहाँ से, ठीक है ना, ये देखो यहाँ पर। अब ये लाइन ड्रॉ करनी है यहाँ तक, राइट। तो ये हो गया A B three point four centimetre. अब हम कंपास की हेल्प से लेकर बनाएंगे। अब बच्चों यहाँ पर हमारे पास क्या है, यहाँ पर ना ये नहीं दिया हुआ, बी सी नहीं दिया हुआ, तो हम पहले क्या करेंगे, ये वाला ट्रायंगल को ड्रॉ करेंगे। हमारे पास बी डी कितना दिया है, फोर सेंटीमीटर है, ए डी है फाइव पॉइंट सेवन, तो पहले हम ए डी को ड्रॉ करेंगे फाइव पॉइंट सेवन, तो फाइव पॉइंट फाइव यहाँ तक सिक्स सेवन, ठीक है ना। तो ये हम देखेंगे, ये रहा, ठीक है बच्चों, देखो फाइव पॉइंट सेवन आ गया। तो ए को सेंटर लेके हमने एक रेडियस लिया फाइव पॉइंट सेवन सेंटीमीटर का और एक हमने आर्क इस तरह से लगा दिया। अब हम बी डी लगाएंगे, बी डी कितने है, फोर सेंटीमीटर, राइट, ठीक है, नज़र आ रहा है आपको। अब ये मैंने एक आर्क लगा दिया यहाँ से, कट ही नहीं रहा, हाँ थोड़ा सा बड़ा लगाना चाहिए था मुझे ना, ठीक है ना। तो एक इसको दोबारा से लगा देते हैं, फाइव पॉइंट सेवन था ना यहाँ से, ठीक है, इस आर्क को हम ये लगा दिया, ठीक है। और इसको नाम दे दिया हमने 5.7 और ये कितना हो गया 4, ये 4 सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसको हम पहले कर देते हैं इसको ड्रॉ। ये हमने इस तरह से और इस तरह से, ठीक है बच्चों। ये हमारे पास है ए डी, है ना, 5.7 सेंटीमीटर, और बी डी ये जो डायगोनल है ये हमारे पास कितना था 4 सेंटीमीटर, हाँ 4 सेंटीमीटर, राइट बच्चों। अब हमने क्या करना है, यहाँ से ए डी डायगोनल हमने ले लिया। अब हमने यहाँ से डी से एक, ए से हमने अब लगाना है 8 सेंटीमीटर का, ठीक है ना, 8 सेंटीमीटर, ठीक है बच्चों। ए से हमने इस तरह से लगाना है 8, हम्म, 8 है ना, हाँ जी 8 लगा दिया। और फिर हम डी को सेंटर मानकर 3 सेंटीमीटर का लगाएंगे, राइट, ये हमने लगा दिया। अब हम क्या करेंगे, पहले तो लाइन को ड्रॉ कर लेते हैं, ज्वाइन कर लेते हैं। इसको नाम दिया हमने सी, तो ये हमने इसके साथ ज्वाइन कर दिया, ठीक है, और ए को हमने इसके साथ ज्वाइन कर दिया, ठीक है। ये डायगोनल थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, ठीक है, और इसको हमने इससे ज्वाइन कर दिया, ठीक है बच्चों। अब इसकी जो है, अगर ये पूछा जाए तो इसकी जो मेज़रमेंट आ रही है 5 आ रही है, ठीक है ना। तो पहले हम ये देख लेते हैं, डी सी 3 सेंटीमीटर हो गया हमारा, ठीक है ना। जो ए बी था 3.4 सेंटीमीटर, ठीक है, ए सी 8 सेंटीमीटर और B C, B D 4 centimetre, C D 3 centimetre, और ये हमारा कितना आया था 5 सेंटीमीटर, ठीक है बच्चों। इस तरह से ये आपने क्वेश्चन 6 का जो क्वाड्रिलेटरल है उसको ड्रॉ करना था। अब मैं स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिख देती हूँ, ठीक है, वीडियो पॉज करके। बच्चों ये मैंने स्टेप्स लिख दिए हैं। सबसे पहले क्या किया था हमने, ए बी को ड्रॉ किया था 3.4 सेंटीमीटर, फिर हमने ए को with A as centre and radius of 5.7 centimetre, एक रेडियस लगाया था 5.7 सेंटीमीटर का, फिर एक आर्क लिया था, फिर with B as centre radius and radius of 4 centimetre draw an arc, ठीक है, विच इंटरसेक्ट एट डी, फिर join A D and B D, ठीक है, इनको ज्वाइन कर दिया। फिर बच्चों with A as centre and radius of 8 centimetre draw an arc here, ठीक है। फिर D as centre and radius of 3 centimetre draw an arc which intersect at C, ठीक है। फिर ज्वाइन ए सी, फिर उसके बाद डी सी, उसके बाद बी सी, ठीक है बच्चों। अगर आपके पास बी सी की लेंथ पूछी है तो आपने लिखना है B C equal to 5 centimetre, ये लिख सकते हैं, पर यहाँ पर पूछे नहीं इसलिए मैंने लिखा, मैंने एट्थ में लिख दिया A B C D is the required quadrilateral, ठीक है बच्चों। इस तरह से आपने क्वेश्चन 6 को सॉल्व करना था। आई होप आपको क्वेश्चन 6 भी अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। बच्चों वीडियो यूजफुल लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Next video में हम क्वेश्चन 7 से स्टार्ट करेंगे।